अस्सलाम मेरा सवाल ऐसा है कि मेरा मेरी वाइफ से झगड़ा हुआ तो वो टाइम बुर्का बुर्का पहनने के बारे में झगड़ा हो गया हमारा। तो उसने मेरे से talaq मांगी तो मैंने बोला नहीं नहीं मैं तो तुम्हें ता क़यामत तक talaq नहीं दूंगा। तो फिर झगड़े में उसी दिन हुआ, मतलब उसी टाइम दूसरी बार भी हुआ, नहीं talaq दो, मुझे talaq चाहिए ऐसा बोला। तो, तो मैंने बोला, तो मैंने, मैंने बोला talaq talaq मुझे तू चाहिए ऐसा बोल दिया। तो और उस टाइम वो halat e haiz में थी, तो क्या हमारी talaq हुई कि नहीं हुई? प्लीज़ जवाब दीजिएगा।
ये एक भाई साहब हैं, इनका कहना ये है कि इनकी बीवी से झगड़ा हो गया बुर्का पहनने के ताल्लुक से। तो सबसे पहले तो मैं बात को रोक के आपको कहूँगा कि ये कौन सी चीज़ होती है झगड़ा करने की। बुर्का पहनने, कपड़ा पहनने के ताल्लुक से इतना मामला जो है गंभीर हो जाए कि बात talaq तक पहुंच जाए, ये कौन सी बात है? मतलब मियाँ बीवी के बीच में कोई भी झगड़ा हुआ और मामला जाता है talaq पर, तो ये बहुत गलत बात है। Talaq कोई खेल तमाशा नहीं है कि छोटे छोटे झगड़ों पे आप जो है talaq बोलें, तो ये बहुत गलत रवैया है, इसको बदलना चाहिए। दूसरी बात यह है कि आपकी बीवी बराबर talaq का मुतालबा करती रही और आप जो है बिलाखिर उनके मुतालबे पे talaq आपने दे दिया। तो अब आप ये कह रहे हैं कि आपकी बीवी haiz ki halat में थी, तो अल्लाह आलम, ये आप तो फ़ैसला नहीं कर सकते, बल्कि आपकी बीवी फ़ैसला करेंगी किस हालत में थी। होना ये चाहिए असल में कि एक आदमी जब talaq देना चाहे तो पहले ये पूछ ले कि बीवी किस हालत में है। आपने तीन teen talaq दे दिया और आप कहते हैं कि haiz ki halat में थी। क्या आपने पहले पूछा अपनी बीवी से कि तुमको talaq देना चाहता हूँ, किस हालत में हो? haiz ki halat mein talaq देना बहुत बड़ा गुनाह है। ऐसा नहीं है कि haiz ki halat में आपने talaq दे दिया, talaq नहीं हुई तो बहुत अच्छा काम किया आपने। haiz ki halat mein talaq देना, बेदई talaq देना, ये बहुत बड़ा गुनाह है। इसलिए होना ये चाहिए कि अगर किसी की बीवी talaq दे रही है या ख़ुद ही talaq देना चाहता है तो सबसे पहले मालूमात ले ले बीवी से कि वो पाक है या नहीं है। तबक़ात इब्न साद वगैरह में सही सनद से साबित है कि अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु इनकी बीवी के साथ इनका नहीं जमा, तो इन्होंने कहा कि अगर तुमको मेरे साथ नहीं जमता है तो बोलो मैं तुमको talaq दे दूँ। तो उन्होंने कहा कि ठीक है दे दो। तो अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ऐसे फ़ौरन नहीं talaq बोल दिया, बल्कि अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि ठीक है, तुम जब पाक रहना, जब पाक रहना तो मुझे बता देना, अगर तुम नापाक हो तो उसमें तुम्हें talaq दे नहीं सकता, तो जब तुम पाक रहना तो मुझे बता देना, आ, मैं तुम्हें talaq दे दूंगा। तो वो अपने घर चली गई और जब वो पाक हुई तो उन्होंने वहाँ से पैगाम भेजा अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह के पास कि मैं पाक हो चुकी हूँ, अब तुम talaq दे सकते हो। तो अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फिर उनको पाकी की हालत में talaq दी। तो ये तरीका होता है talaq देने का। ये धड़ा धड़ा आप talaq बोलते हैं और बाद में आप तफ्तीश करें कि औरत haiz ki halat में थी कि नहीं, तो ये बहुत बड़ा जुर्म है। haiz ki halat में औरत को talaq देना ये बहुत बड़ा जुर्म है। बहरहाल ये असल फ़ैसला करने का हक बीवी को है, वही बता सकती है कि haiz ki halat थी कि नहीं थी। बिलफ़र्ज़ अगर हम मान लें कि वो haiz ki halat में थी, औरत ख़ुद कह रही है और उस हालत में talaq दी गई है, तो इस बारे में उलमा के दो अकवाल हैं। कुछ उलमा कहते हैं कि talaq हो जाती है, haiz में दिया किसी भी तरह से talaq हो जाती है, जबकि दूसरे उलमा कहते हैं कि haiz ki halat mein talaq नहीं होती है। हमारी नज़र में यही बात राजे है, यही बात दुरुस्त है कि अगर किसी ने अपनी बीवी को haiz ki halat mein talaq दी तो उसकी talaq नहीं मानी जाएगी। इसकी पूरी तफसील हमने अपनी talaq वाली किताब में पेश कर रखी है। haiz ki halat mein talaq होती ही है या नहीं, इसकी एक बहुत लंबी तफसील मैंने अपनी किताब में दी है, जिनको पढ़ना है वो इस किताब का मुराजा कर सकते हैं। तो ये आपके सवाल पे चंद बातें हैं, उम्मीद है कि ये बातें आपके लिए वाज़ेह हो गई होंगी।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।